नमस्कार बहुत स्वागत है आपका इंजे नियूज एस्टो में और मैं हूँ शूति दिवेदी आज हम बात करेंगे एक सिंपल से टिप की जिससे के आपके जीवन में पॉजिटिविटी बढ़ेगी जी हाँ अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में धन समर्द्धी बनी रहे आठ्थिक उन्नती हो यानि की फाइनांशल गेंज हो अगर आपको जॉब के प्रमोशन में दिकते आ रही हैं अगर आपको ऐसा लग रहा है कि यूनों आप मेहनत बहुत करते हैं और उसके हिसाब का आपको रिवार्ड नहीं मिलता है या फिर आपकी मेहनत जो है वो लोग पहचान नहीं पाते हैं तो ऐसे में ये एक मात रुपाए है वास्तु का जिसे आप अपना सकते हैं क्योंकि कहीं न कहीं वास्तु जो है वो हमारी energy को denote करती है हमारे घर के आसपास जितनी energy है वो हमारे घर में negativity या positivity attract करती है इसलिए आप देखेंगे कि कई घरों में बीमारियां वास्त कर जाती है और वहीं इनसान अगर घर बदल लेता है तो चीजें उसकी बहतर होने लग जाती है तो सबसे पहले क्या काम करें अपने phone पे compass download करें compass download करने के बाद आप देखें कि आपके घर का इशान कौन कौन सा है इशान कौन जो होता है वहाँ पे flowing energy रहना बहुत जरूरी है यहाँ पर energy का free flow होना, cleanse होना बहुत जरूरी है तो आप अपने घर के इशान कौन में कुछ भी water related लगाएं जैसे कि मान लिजे आपको fountain लगाना है तो एक छोटा पानी का फवारा आप अपने घर के इशान कौन में लगाएं और उसका पानी निरंतर बदलते रहें आप देखेंगे कि आपके घर में जितनी negativity है वो दूर होने लग जाएगी पैसे की situation बहतर होगी आपका business कारोबार बढ़ेगा और जिसे कहते हैं पैसा आपके जीवन में भरपूर रहेगा आपके जो भी problems है वो धीरे धीरे resolve होने लग जाएगी और कहीं न कहीं आपको जीवन में सफलता मिलने लग जाएगी अगर आप सफल होना चाहते हैं और successful होना चाहते हैं तो यह एक उपाय आप जरूर करके देखे आपके जीवन में बरकत जरूर बनी रहेगी ऐसे ही खास बाते लेकर आऊंगी मैं शुरुत तवेडिकेवल इंडिया नियूस पर नमस्कार